तो यार मेरे वालों में फिर से आ चुका हूँ और एक न्यू gameplay वीडियो लेकर वापस। और भाई फैक्ट्री ही जाएंगे क्योंकि भाई फ्लैट रूट इसके ऊपर से था तो जाना तो पड़ेगा इधर। और मैं यहाँ पर ये सोच के आया था कि भाई बंदे आएंगे, हमारा भाई कंटेंट कंटेंट ये सब बन जाएगा, लेकिन ऐसा कहाँ होना था। यहाँ पर जस्ट एक ही बंदा आता है जो कि ऊपर उतरा होता है और मुझे लग रहा था मैं मतलब निहत्थे यहाँ पर मरूंगा, लेकिन मुझे एम सिक्सटीन यहाँ पर मिल जाता है। तो यहाँ पर अब तो रस करना बनता है क्योंकि एक गन मिल जाए तो वही भाई बहुत ज़्यादा है। वो अलग बात है कि थोड़ा बहुत वेस्ट मिल जाए तो वो भी बहुत सही है। अब ये बंदा भाई यहाँ पर ट्राई करता है कि मेरे ऊपर एम सिक्सटीन चलाने का, तो मैं समझता हूँ ये बंदा मतलब फाइट लेने वालों में से ही है, मुझे ऐसा ही लग रहा था। तो मैं बिना वेस्ट के रस कर देता हूँ इसके ऊपर। ये रहा ये बंदा, हाँ भाई बंदा फ्री फायर दे रहा है। अब ये रिलोड करता है ये गन, नहीं नहीं रिलोड तो करने जाता है, लेकिन उससे पहले ये बंदा सोचता है कि मतलब नेट टॉस करके इसको मार दूंगा, लेकिन तो हम तो है भाई डीट बंदे, हम तो ऐसे ही जाएंगे भाई, भले ही मतलब बंदे के पास कोई सा भी गन हो, डैमेज दे दिया तो रस करना तो बनता है। अब यहाँ पर भाई मेन फैक्ट्री पे तो कोई बंदा नहीं होता और यहाँ पर भी मतलब बंदे जो टंगे होते हैं ना ऊपर, वहाँ पर भी कोई नहीं बंदा होता। तो मैंने सोचा एक ही बंदा आया था जिसको कि यहाँ पर मैंने मार दिया और गाड़ी पकड़ के मैं सीधा आता हूँ इस वाले बॉट के पास। और इस वाले बॉट के पास मतलब क्या, देखो मैं इसको भाई पैंट से मारता हूँ क्योंकि डीपी से मारने का तो भाई डीपी रिलोड करना पड़ेगा, क्योंकि कभी कभी भाई मतलब रिलोड रहना चाहिए, नहीं तो तुम मतलब मर सकते हो नहीं तो। और एस्टल कैसे नहीं मारता क्योंकि भाई मज़ा नहीं आता, बॉट को भाई क्या ही मारूँ एस्टल कैसे। अब यहाँ पर मैं गाड़ी पकड़ता हूँ और यहाँ पर देखना एक बंदा बॉट के जैसे आउटफिट पहन के आया था, तुम्हें भी लगेगा ये बंदा बॉट था या नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होता। इस, इसकी बात नहीं कर रहा, ये तो ये देखो ये बंदा बॉट के जैसा आउटफिट था ना। अपने को पता है ब्रो कि मतलब मैं इस बंदे को जैसे ही मारूंगा तुम भाई बग्गी से उतर के मेरे ऊपर थर्ड पार्टी करोगे, तो मैं यहाँ पर रेडी था। वैसे मैं रेडी कुछ भी नहीं था, वीडियो में थोड़ा नाटक करना पड़ता है, लेकिन मैं थोड़ा थोड़ा सोच रहा था कि इस बंदे को जैसे ही मारूंगा ये बंदा थर्ड पार्टी करेगा, और ऐसा ही कुछ होता है। और ऊपर देख सकते हो ये बंदा फ्लैश चला रहा होता है, तो हम तो भाई लालची हैं तो मतलब जाना तो पड़ेगा ही।
और यहाँ पर मैं फाइनली भाई जितना हो सके जल्दी इस वाले फ्लैट ड्रॉप पे आ जाता हूँ, लेकिन उससे पहले मेरे जैसे और एक, एक लालची बंदा आ जाता है। और इस बंदे को देखना, मतलब एस्टल के, मेरा एस्टल के क्यों भाई ऐसा क्यों होता है लिटरली भाई सात गोली लगा, मतलब बंदे मुझे दो या तीन गोली पे मार के जाते हैं और मुझे कितना मारना पड़ता है सात और आठ, जो कि अनफेयर है यार। कुछ तो फिक्स करो, क्या फिक्स करेंगे भाई, कोई अपडेट ही नहीं आ रहा, मतलब कुछ नहीं हो रहा, तो मतलब घंटा ये लोग ये फिक्स कर देंगे, नहीं हो सकता भाई कुछ। अब यहाँ पर मैं अच्छे बच्चों के जैसे पेन किलर ही लगा रहा था। अब मैं सोचा था ये पेन किलर लगाने के बाद मैं यहाँ से ड्रॉ लूटूंगा, लेकिन ऐसा भाई कहाँ होना था। यहाँ पर और एक बंदा आ जाता है। अब इन बंदों को भाई एस्टोल से मारने का एक ही रीज़न है, क्योंकि भाई इस गन से तुम्हें पता ही है मेरे भाई कितने सारे मैचेस खराब होते हैं। तो मैंने मैंने भी सोचा भाई क्यों यार, मतलब मैं क्यों हर बार ऐसे मरूं, मुझे भी थोड़ा मारना बंद है, क्योंकि भाई गेम में दिया है तो चलाना तो पड़ेगा, क्योंकि हर बार भाई ऐसे ही मर जाता हूँ एस्टोल के से, तो क्या फ़ायदा भाई, मतलब थोड़ा बहुत तो हमें भी चलाना चाहिए। सूरज भाई का ये ज़िंदगी का सबसे बड़ा गलती होता है, क्योंकि तुम्हें पता ही है D P plus three X इतना भी रिकॉल नहीं होता। उसके ऊपर भाई मैं ऊपर था तो एडवांटेज पूरा ही था, मतलब देख रहे हो ना भाई सोलो पे कितने लालची बंदे मिलते हैं, मतलब बैक टू बैक ऐसे ही याद है, मतलब डुओ या स्क्वाड पे ऐसे ना हो, लेकिन सोलो पे तुम्हें बहुत ज़्यादा लालची बंदे मिल जाएंगे। लेकिन एक फ्लैट ड्रॉप चले तो उसमें भाई तीन चार बंदे मतलब ईजिली आ ही जाएंगे हर बार। अब यहाँ पर मुझे दिखता है ए डब्ल्यू एम और एम टू फोर नाइन और प्लस एट एक्स के साथ है, फिर भी मैंने सोचा भाई मतलब इग्नोर। और ये देखो भाई ड्रॉप पे भाई फंस गया, मतलब क्या सब ग्लिचेस है। और यहाँ पर एक टाइम सोचा था भाई नेट से उड़ा दूँ, मतलब मैं तो खुद उड़ जाऊँगा, ड्रॉप क्या उड़ेगा। तो मैं सोचा थोड़ा बहुत ऐसे करते हैं, मैं एक टाइम से ऐसे निकल जाऊँगा। और यहाँ पर मैं डीपी चलाने का भी मन था और एस ट्वेल्व को तो चलाना ही पड़ेगा सर्वाइव करने के लिए, तो यहाँ पर मैं यही रखता हूँ। और यहाँ पर भाई कुछ भी करके निकल जाता हूँ, नहीं तो कभी कभी क्या होता है ना भाई ऐसे तुम फंस जाओगे तो निकल ही नहीं पाओगे। एक ही रास्ता है, या फिर नेट से तुम खुद को उड़ा लो और कुछ नहीं कर सकते यार, मतलब मैं निकल जाता हूँ कुछ भी करके यहाँ से। अब तुम्हारा भाई सीधा पैदल पैदल यहाँ पर आ जाता है, क्योंकि वो जो भाई डासिया था उसका फ्यूल भी खत्म था और प्लस उसका जो मतलब हेल्थ था वो भी भाई ना के बराबर था। तो मैं यहाँ पर पैदल पैदल आ जाता हूँ और यहाँ पर ये बॉट था, मुझे लगा था ये बंदा, इस बॉट को मैं डीपी से मारता हूँ। अब मुझे लग रहा था ये लोंडा भाई रस करेगा जो ऊपर बंदा था, लेकिन ये बंदा ऐसा नहीं करता, तो मुझे ही रस करना पड़ता है इसके ऊपर। वैसे देखना ये बंदा बहुत ज़्यादा एक गलत काम करता है, तुम ही देख लो, मतलब ये बंदा ऊपर चढ़ रहा था जो कि बहुत ज़्यादा यार गलत बात है।
और ये बंदा भाई बहुत टाइम से ऊपर टंगा हुआ था, मैंने वो सीन कट कर दिया, नहीं तो मतलब तुम भी भाई बोर हो जाओगे वो देख के। लेकिन इस बंदा को कुछ भी करके मार देता हूँ। और यहाँ पर मतलब देख ही सकते हो भाई, रेड जोन देख सकते हो, मतलब पूरा जंक यार्ड जहाँ पर जोन है पूरा ले चुका है। अब यहाँ पर से मैं ऊपर नहीं रहता, मुझे पता है ऊपर भाई रिस्क भी रहता है, हिल से भाई कुछ बंदे दो तीन ऊपर बंदे थे, तो मैं नीचे आ जाता हूँ। और यहाँ पर एक बंदा मेरे ऊपर रश कर चुका होता है और वो भी घिली सूट लेके, ले, लेकिन भाई घिली सूट वाले लौंडे को मुझे डर लगता है क्योंकि इनके पास आरपीजी ज़्यादातर टाइम होता है, लेकिन ये तो एस्टोल के था इसके पास। और यही मेन रीज़न है कि मैंने क्यों एस्टोल के उठाया, क्योंकि भाई हर, हर एक बंदा भाई एस्टोल के चला रहा होता है। और तुमने देखा ना जैसे ही इस बंदे को मारा मुझे डैमेज पड़ता है और मैं थोड़ा कन्फ्यूज हो गया था, इस वाले घर से मार रहा है या फिर उस वाले, दो दो है ना, इसको क्या बोलते हैं पता नहीं, लेकिन हाँ मुझे ऐसे ही लग रहा था इस वाले या मुझे मैं सेकंड वाले में चाहता हूँ मैं नेट करने। अब मैं सोचा था ऊपर से यहाँ पर टॉस करके यहाँ पर नेट फेंकूंगा, क्योंकि भाई उसको जब मैंने मारा था गिली सूट वाले को मैं कन्फ्यूज हो गया था भाई कहाँ से पड़ा, तो मैं यहाँ पर फेंकता हूँ, लेकिन ये बंदा यहाँ पर नहीं होता। और अब तक वीडियो देख रहे हो तो इस वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नहीं होता भाई सब्सक्राइब कर देना। और यहाँ पर एक गलती की वजह से यहाँ पर मैं मारा जा, जाने वाला हूँ अभी, क्योंकि देखना भाई गेम का भी गलती था, क्योंकि बंदे जब एस्टोल को चलाते थे ना भाई इतना क्यों टेलीपोर्ट होता है, एमिंग करना भाई दिक्कत हो जाता है, और मेरा कभी कभी एस्टोल का एम ही नहीं लगता, तो ये सब सीन है। अब मैं यहाँ पर सोचा था कि मैं यहाँ पर मैं नेट टॉस करूँगा, लेकिन ये बंदा मेरे जैसे यहाँ पर एडवांस चल रहा था, ये भी भाई नेट टॉस कर चुका है पहले से ही मेरे जैसे। तो यहाँ पर मैं अब टीवी भी लेने लग जाता हूँ और यहाँ पर मैं कंटेंट के लालच पे अंधा में चला जाता हूँ, ये बंदा रस नहीं कर रहा था, तो इसी चक्कर में यहाँ पर देखना ये बंदा कितना टेलीपोर्ट करता है और मेरा एम भी नहीं लगता है स्टार्टिंग पे। और यहाँ पर मैं मिलता हूँ कल।